अस्सलाम वालेकुम। आज हम software project management के अंदर पहले लेक्चर को डिस्कस करेंगे। आज के लेक्चर के अंदर हम दो चीज़ों को डिस्कस करेंगे, what is project and what is management। तो सबसे पहले हम देखते हैं what is project। Project is an activity with specific goal। Project जो है वो हमारे पास एक एक्टिविटी है और इस एक्टिविटी का स्पेसिफिक गोल होता है जो कि एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर, एक फिनाइट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर हमने इसको कंप्लीट करना होता है। कोई भी project है, चाहे वो बिज़नेस रिलेटेड हो, चाहे वो साइंस रिलेटेड हो या किसी भी किस्म का और project हो, तो उसको जब डिज़ाइन किया जाता है तो हमेशा उसको केयरफुली डिज़ाइन किया जाता है। केयरफुली डिज़ाइन करने का पर्पज़ ये होता है क्योंकि जैसे ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि हर project का एक स्पेसिफिक गोल होता है, तो उस गोल को अचीव करने के लिए, उस एम को अचीव करने के लिए project को हमेशा केयरफुली डिज़ाइन किया जाता है। जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, जितने बड़े इदारे हैं, वो अपने लेवल के ऊपर बहुत सारे project स्टार्ट किए हुए होते हैं और वो project जो हैं उसके अंदर एक बंदा भी इन्वॉल्व हो सकता है और उन प्रोजेक्ट्स के अंदर थाउजेंड्स की तादाद के अंदर भी लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं। डिपेंड करता है कि project किस किस्म का है। तो project जब भी इनिशिएट किया जाता है तो उसका, जैसे मैंने अभी बताया कि एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होता है। अब वो स्पेसिफिक पीरियड टाइम जो है वो फ्यू वीक्स के ऊपर भी कंसिस्ट कर सकता है, वो डिफरेंट ईयर्स के ऊपर भी कंसिस्ट कर सकता है। तो मोस्टली जब भी कोई project स्टार्ट किया जाता है तो जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इसको जो है वो अकेले भी इसको डेवलप कर सकती हैं और एक जॉइंट वेंचर के थ्रू भी इसको जो है वो डेवलप किया जा सकता होता है। तो इन शॉर्ट हर project का कोई ना कोई एक स्पेसिफिक गोल होता है। हर project जो भी स्टार्ट होता है उसको डेफिनेटली अगर सक्सेसफुली एंड ना किया जाए तो हमारे पास जो है उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल लेट जो है वो डेवलप होने से, ज़्यादा टाइम लग जाने की वजह से project के अंदर वो गोल अचीव नहीं हो सकते जो कि रिक्वायरमेंट होती है। तो project, जैसे मैं अभी बता रहा था, ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर डिफरेंट टाइप्स के project हो सकते हैं। इसी तरह से हमारे पास प्रोजेक्ट्स के डिफरेंट टाइप्स भी हो सकती हैं। क्योंकि हमारा सब्जेक्ट है software project management, अगर कंप्यूटिंग की सेंस के अंदर हम इसको डिस्कस करें तो developing a computerized software project system आपके पास project की एक टाइप हो सकता है। उसके अलावा आपके पास क्या है, कोई इंफॉर्मेशन सिस्टम को अगर आप बनाने जा रहे होते हैं तो उससे रिलेटेड भी हम उसको कह सकते हैं ये हमारे पास एज आ एक project हो सकता है। डेवलपिंग अ न्यू प्रोडक्ट और सर्विसेज, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए न्यू प्रोडक्ट अगर लॉन्च की जाए या सर्विसेज जो हैं लॉन्च की जाएँ तो उससे रिलेटेड भी एक project की हम एग्जांपल ले सकते हैं।
उसके अलावा अगर एक कंपनी है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी स्ट्रक्चर को चेंज किया जाता है, उसके स्टाइल को चेंज किया जाता है, तो भी हम कहते हैं उसको एक स्पेसिफिक टीम उसके ऊपर लगा के उस project के ऊपर उसको फिर उसके स्ट्रक्चर को चेंज किया जाता है। इसी तरह से आपके पास रियल लाइफ के अगर हम एग्जांपल लें तो कंस्ट्रक्टिंग अ बिल्डिंग और फैसिलिटी, अगर आप कोई एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करते हैं तो डेफिनेटली उसको हम इन शॉर्ट नाम देते हैं, ये एक project है। उस project के ऊपर लागत कितनी आएगी, उस project के ऊपर कॉस्ट कितनी है, उस project के लिए टाइम कितना है, उस project की क्वालिटी भी किस तरह से होगी, तो ये सारी चीज़ें उस project के अंदर देखी जाती हैं। तो इसी तरह building a water system for community in a developing country, किसी भी मुल्क के अंदर अगर आप कोई एक वाटर सिस्टम का project लॉन्च करते हैं उसको कंप्लीट किया, देखें जितने भी यहाँ पे आपके पास project की एग्जांपल दी गई हैं, हर project को कंप्लीट करने के लिए एक स्पेसिफिक टाइम चाहिए होता है। स्पेसिफिक टाइम के साथ साथ बजट चाहिए होता है। बजट के साथ साथ हर project का एक स्टार्ट टाइम होता है और हर project का जो है वो एक एंड टाइम होता है। तो इसको हम कहते हैं इन शॉर्ट project. तो हमारे पास यहाँ पे software से रिलेटेड भी project, कोई इन्वेंट्री सिस्टम भी हम उसके अंदर कह सकते हैं। तो हमारे पास रियल लाइफ की एग्जांपल भी यहाँ पे मौजूद है। तो ये था हमारे पास project जिसको हमने जनरली जो है डिस्कस किया। उसके बाद जब software को डिज़ाइन किया जाता है, software को बनाया जाता है, तो हम कहते हैं जी फॉर एग्जांपल जी हम किसी project के ऊपर काम किया जाता है या किसी स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड कोई एक software बेस्ड सिस्टम बनाया जाता है, डेवलप किया जाता है, उस project के ऊपर काम करने के लिए डेफिनेटली एक प्रॉपर टीम मौजूद होती है, एक management मौजूद होती है। तो अब हम ये डिस्कस करते हैं कि management क्या होती है। Management is administration of organization. Management actually क्या है, आपके पास किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो management कहलाती है। Whether they are a business और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, अगर आप उसको देख लें, कोई गवर्नमेंट बॉडी को आप देख रहे हैं उसकी एक स्पेसिफिक एडमिनिस्ट्रेशन होती है। The political science sub field of public administration respectively. इसी तरह से आपके पास कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई इदारा है, उसके अंदर जो उसकी टीम है वो उसकी एडमिनिस्ट्रेशन कहलाती है, जो उस project को रन कर रही होती है, जो उस ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रही होती है, जो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मौजूद सारे काम को, वर्किंग को कंट्रोल कर रही होती है, मॉनिटर कर रही होती है, वो उसकी management कहलाती होती है। तो अगर आपके पास management क्वालिफाइड हो, management लॉयल हो, तो हमेशा project के जो रिजल्ट्स होते हैं वो हमेशा एफिशिएंट होते हैं। हमेशा कोई भी management जब किसी project के ऊपर काम करती है तो वो एक in the form of team काम करती है। एक एक सिस्टम आप जब कोई डेवलप करने जा रहे होते हैं in the form of project, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक पीपल की टीम जो है वो डिप्लॉय की जाती है। जैसे हमने project के अंदर डिस्कस किया, कोई एक सिंगल पर्सन भी जो है project के ऊपर काम कर सकता है और एक जो है वो चेन भी पीपल की, थाउजेंड्स ऑफ पीपल भी जो है वो एक project के ऊपर काम कर सकते होते हैं।
तो इन शॉर्ट management जो है वो एक ऐसा प्रोसेस है of getting the work or the task done that is required for achieving the goal of an organization। जैसे हमने project के अंदर डिस्कस किया कि project का मेन मकसद क्या होता है, कोई गोल अचीव करना, और उस गोल को अचीव करवाने में जो हेल्पफुल होती है वो management होती है। आपके पास management उस गोल को अचीव करने में हेल्पफुल होती है in an efficient and effective manner, क्योंकि सारी चीज़ें डेवलपमेंट से रिलेटेड सारी चीज़ें management देख रही होती है। उसके अलावा management जो है वो जिन चीज़ों के अंदर डायरेक्टली इन्वॉल्व होती है, उसमें सबसे पहले जो है अगर कोई एक project इनिशिएट करवाना है, एक project लॉन्च करवाना है, एक project के ऊपर नए project के ऊपर काम करना है, तो डेफिनेटली वो स्टार्ट करने के लिए पहले प्लानिंग की जाती है। Deciding what is to be done, ये देखा जाता है कि क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए, किस तरह से काम को इनिशिएट करना चाहिए, किस तरह से फर्दर काम को जो है management आगे लेके जाए। प्लानिंग के बाद उन सारे जो वर्किंग होती है, जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उनको ऑर्गेनाइज़ किया जाता है, उसके अरेंजमेंट्स बनाए जाते हैं कि प्लानिंग के बाद देखा जाता है कि हम इन चीज़ों को कैसे ऑर्गेनाइज़ करके, क्योंकि आप अगर स्केचेड वे के अंदर चलें, प्लानिंग हर बंदा अलग अलग प्लानिंग कर रहा हो, तो फिर project की सक्सेस रेट जो होता है वो कम होता है। जब आप प्लानिंग करते हैं as a team, as a management, फिर उन सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है और ये देखा जाता है कि उस project को करने के लिए राइट पीपल कौन से हैं, कौन से राइट पीपल हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया स्टार्ट के अंदर कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हो सकती हैं और उन मल्टीपल प्रोजेक्ट्स को करने के लिए डेफिनेटली डिफरेंट टाइप्स के पीपल होंगे, डिफरेंट टाइप्स के वहाँ पे एम्प्लॉयज़ होंगे, लोग होंगे। तो किसी स्पेसिफिक project को कंप्लीट करने के लिए हमेशा जब राइट पीपल का जो है वो इंतखाब किया जाता है, उनको सेलेक्ट किया जाता है, तो हमेशा project जो है वो टाइमली कंप्लीट होते हैं और उनकी क्वालिटी भी बेहतर होती है। तो फर्दर उसके ऊपर डायरेक्टिंग जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसके ऊपर वर्किंग जो है वो फिर स्टार्ट हो जाती है। जो management है सारी वर्किंग को उस project से रिलेटेड जितनी भी वर्किंग है उसको प्रॉपरली मॉनिटर करती है कि वेदर काम ठीक हो रहा है, काम ठीक नहीं हो रहा, कहाँ पे इम्प्रूवमेंट्स की ज़रूरत है। जो जितनी प्रोग्रेस है उस project के ऊपर उस प्रोग्रेस को कंटिन्यूसली मॉनिटर किया जाता है, उसके एक्शन को कंट्रोल किया जाता है कि जो जिस पर्पज़ के लिए project बनाया जा रहा है क्या वो हमारे पास गोल जो है वो अचीव हो रहे हैं या नहीं हो रहे। management इस चीज़ को इंश्योर कर रही होती है। और हमेशा जो एक अच्छी management होती है उसकी पूरी कोशिश ये होती है कि जब भी उस project के ऊपर काम किया जाए तो उसके पास कोई ना कोई एक इनोवेटिव सोल्यूशन आना चाहिए, कोई एक नया सोल्यूशन आना चाहिए। जो प्रोडक्ट बने, जो project कंप्लीट हो, वो यूनिक होना चाहिए, वो इतना अच्छा होना चाहिए कि फर्दर जो है वो उनकी सक्सेस को, उनके कैरियर को जो है वो उसके अंदर भी एक पॉजिटिव रोल प्ले करे। तो इनोवेटिंग जो आपके पास project है वो इनोवेटिंग कब होगा? जब आपके पास management अच्छी होगी। अच्छी management जो होती है वो हमेशा इनोवेटिव रिजल्ट्स जो है वो प्रोवाइड करती है।
उसके अलावा आपके पास जो है उसको फिर रिप्रेजेंट करने का तरीके के लिए आपके पास स्पेसिफिक पीपल होने चाहिए, डिफरेंट स्टेक होल्डर्स को उसके साथ डिस्कस करने के लिए। अब जब भी project जो है वो स्टार्ट किया जाता है या फिर उसकी एंडिंग की जाती है तो हमेशा उसको जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता है, बताया जाता है स्टेक होल्डर्स को, जो उससे रिलेटेड यूज़र हैं, जो उससे रिलेटेड पीपल हैं, उनको बताया जाता है उस project से रिलेटेड। तो एक अच्छी management जो है वो हमेशा एक project को जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट कर सकती है, अगर वो इन सारी चीज़ों को जो है वो देखे कि प्रॉपर प्लानिंग के साथ project किया जाए, ऑर्गेनाइजेशन के साथ उसको किया जाए, हमेशा राइट पीपल जो है उसके ऊपर डिप्लॉय किया जाए, ड्यूरिंग प्रोसेस उस सारी चीज़ों को मॉनिटर किया जाए, सारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल किया जाए, और हमेशा project जो है वो एक इनोवेटिव उसके अंदर आइडिया होना चाहिए, एक यूनिक आइडिया उसके अंदर हो और फिर उसको फर्दर जो है वो प्रेजेंट किया जाए। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने सिंपली project को डिस्कस किया और management को डिस्कस किया है। अगले लेक्चर के अंदर हम management को डिस्कस करेंगे और software management को डिस्कस करेंगे।